हाय एवरीवन, आज के वीडियो लेक्चर में हम आगे प्रोसीड करेंगे। लास्ट टाइम हमने पढ़ा कि जो cyclic group का ऑर्डर है और जो उसका जनरेटर का ऑर्डर है वो हमेशा बराबर होता है, ठीक है। और आज के वीडियो लेक्चर में हम ये पढ़ेंगे कि जो cyclic group का Subgroup होता है वो भी cyclic होता है, ठीक है। बहुत अच्छी सी बात है कि subgroup of cyclic group is cyclic. फिर हम ये भी सोचेंगे कि क्या इसका कन्वर्स ट्रू है, ठीक है, उसके उसके बारे में हम बाद में जानेंगे। सो ओके, मान लेते हैं कि G एक cyclic group है। So let G be cyclic group, ठीक है, यानी कि G जो है वो किसी A से जनरेट हो रहा है, क्लियर है। अब हमने ये शो करना है कि अगर मैं इस cyclic group का कोई Subgroup लेती हूँ, ठीक है, let H be subgroup of G, ये Subgroup का सिंबल है। So let H be subgroup of G, then to show कि H क्या है, H is cyclic है। जरूरी नहीं है कि वो इसी A से जनरेट हो, उसका जनरेटर जनरेटर जो है वो अलग हो सकता है, लेकिन हमने ये शो करना है कि वो cyclic है, ठीक है, यानी कि उसका जनरेटर ढूंढ के निकालना है हमने। अच्छा देखो, एक चीज तो क्लियर है कि अगर H जो है वो G के बराबर है, ठीक है, तो उस केस में क्या हो जाएगा, H खुद cyclic हो जाएगा because G cyclic है, या फिर H जो है वो E के बराबर होता है तो उस केस में भी ये cyclic हो जाएगा क्योंकि इसका जनरेटर कौन है, E। जो आइडेंटिटी एलिमेंट होता है वो cyclic होता है, ठीक है, मतलब उसका जो सेट सेट नहीं, जो ग्रुप हमने बनाया है वो cyclic होता है। So if H is equal to G and H is equal to E, then nothing to prove, nothing to prove because both are cyclic. So let H is, मान लेते हैं कि वो नॉन ट्रिवियल Subgroup है, ठीक है। So let H is non trivial. Non trivial का क्या मतलब हुआ कि इस G और E के अलावा, so non trivial subgroup of G, ठीक है, ओके। अब मुझे ये शो करना है कि H जो है वो क्या है, cyclic है। तो एक चीज तो क्लियर है कि इस G के अंदर जो सारे एलिमेंट हैं वो एक ही पावर्स के रूप में हैं, तो ऑब्वियसली जो H के अंदर एलिमेंट होंगे वो भी एक ही पावर्स के रूप में होंगे। बस हमने ये दिखाना है कि वो भी जो उसके अंदर के एलिमेंट हैं उसका भी कोई जनरेटर है, ठीक है, बस ये चीज हमने शो करनी है। तो ये चीज तो क्लियर है कि जो H के अंदर जो एलिमेंट हैं वो भी एक ही पावर्स के रूप में है। तो हम मान के चलते हैं कि let m be least integer such that a to the power m belongs to H। क्या कहा मैंने कि जो h है इसके अंदर जो एलिमेंट हैं वो भी ए की पावर्स के हैं, यानी कि वो कुछ भी हो सकते हैं, ए की पावर पाँच, ए का पावर आठ, ऐसा कुछ भी हो सकता है। लेकिन हमने क्या करना है कि इनमें से जो सबसे छोटा है वो वाला इंटीजर लेना है, ठीक है। उसको मैंने नाम दे दिया m। So let m be the least integer such that a to the power m belonging to h। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि यही जो a to the power m है ये इस h का जनरेटर बनेगा, ठीक है। So we shall show that, we shall show that कि यही जो a to the power m है ये इसका जनरेटर है, यानी कि h किससे जनरेट हो रहा है, a to the power m से जनरेट हो रहा है, ठीक है। तो ये कैसे दिखाऊंगी मैं कि मैं h के अंदर कोई भी एलिमेंट लूंगी और ये दिखाऊंगी कि वो जो एलिमेंट है वो इस a to the power m का ही मल्टीपल है, ठीक है। आ, मतलब a to the power m इस m का मल्टीपल है, ठीक है। सो लेट कुछ भी ले लो आप, मान लीजिए a to the power t ले लिया मैंने h, ये मैंने कोई एक आर्बिटरी एलिमेंट ले लिया h का, ठीक है। तो फिर से क्या करेंगे, applying division algorithm, applying division algorithm किस पर, ऑन ये जो m है और ये जो हमने t लिया है, ठीक है। यहाँ पे हम एज अ डिवाइजर लेंगे छोटा वाला, तो t किसके बराबर आएगा, m q plus r के बराबर आएगा। ऐसे q और r एग्जिस्ट करेंगे सच दैट, ये आप अच्छे से लिख लेना। सो सच दैट कि ये जो आपका r है it is greater than equal to zero and strictly less than, किससे होता है ये स्ट्रिक्टली लेस देन, जिसे हमने डिवाइड किया है m, ठीक है। और इस केस में हम लेके चलते हैं कि लेट r जो है वो नॉन जीरो है। सो, देखो मैंने पहला केस क्या लेके चली हूं कि r is not equal to zero. Actually हमें ये दिखाना होगा कि r is equal to zero, क्योंकि अगर r जीरो हो जाएगा तो ये जो t है, ये जो a to the power t है, ये जो t है ये m का मल्टीपल हो जाएगा, यानी कि a to the power t है वो जो a to the power m से जनरेट होगा। ये चीज हमने दिखानी है। तो पहला केस मैं लेके चलूंगी कि r is not equal to zero. अगर मैं इसको नॉट इक्वल टू जीरो लेके चल रही हूँ, यानी कि कुछ ना कुछ कॉन्ट्रडिक्शन जरूर आएगी, ठीक है। क्या कॉन्ट्रडिक्शन आती है, लेट्स सी। देखो a to the power m cube क्या h में बिलोंग करता है? डेफिनेटली करता है। क्यों? क्योंकि a to the power m अगर h में बिलोंग कर रहा है तो a to the power m cube भी उसमें बिलोंग करेगा, यानी कि उसका मल्टीपल, उसकी जो पावर है उसकी मल्टीपल भी उसमें बिलोंग करेगी, ठीक है ना। सो, इसका यही मतलब है कि a to the power m into, not into, उस ग्रुप के अंदर जो भी बाइनरी ऑपरेशन होगा वो a to the power m, जो भी बाइनरी ऑपरेशन है a to the power m कितनी बार, Q bar, ठीक है। और इसी चीज को हम ऐसा लिख रहे हैं a to the power m q. ये चीज मैंने आपको ऑलरेडी कई बार बताई हूं मैं, ठीक है। Okay, so a to the power m q अगर एच में बिलोंग कर रहा है, सो दिस इम्प्लाइज कि a to the power minus m q भी इसमें बिलोंग करेगा, ठीक है। ओके, और a to the power t तो वैसे ही बिलोंग कर रहा है, ठीक है ना, a to the power t जो है वो h में बिलोंग कर रहा है। तो इन दो कंडीशन से हम क्या कह सकते हैं कि a to the power t minus m q भी जो है वो h में बिलोंग करेगा, और a to the power t minus m q, t minus m q किसके बराबर है, r के बराबर है। So a to the power r belongs to h, which is contradiction. Why? Because r is less than m, ठीक है ना, r is less than m। तो ये कॉन्ट्रडिक्शन कब आई, जब मैं r को जो है नॉन जीरो लेके चली थी, ठीक है। ये कॉन्ट्रडिक्शन क्यों है, क्योंकि हम ये मान के चले थे कि m जो है सबसे लीस्ट इंटीजर है, सच दैट कि वो h में बिलोंग कर रहा है, a to the power m जो है वो h में बिलोंग कर रहा है, लेकिन r को जो है नॉन जीरो कंसिडर करके हमने उससे भी छोटा एक ऐसा इंटीजर r ढूंढ लिया है such that a to the power r is belonging to h, ठीक है। ये कॉन्ट्राडिक्शन है क्योंकि सबसे छोटा m था, ठीक है ना। तो ये कॉन्ट्राडिक्शन क्यों आई, क्योंकि हम r को जो है नॉन जीरो लेके चले थे, ठीक है। So which is contradiction and therefore हमने जो कंसिडर किया वो गलत है, therefore r is equal to zero. अगर r is equal to zero है, so a to the power t किसके बराबर हो गया, a to the power, ये r जीरो हो गया यानी कि m q के बराबर हो गया, ठीक है ना, यानी कि a to the power m into मतलब, अ, q। So a to the power t जो है वो a to the power m का m से जनरेट हो रहा है, ठीक है। और ये क्या था, ये कोई भी एक आर्बिटरी एलिमेंट था हमारा, a to the power t, this was an arbitrary element, लिख लेना, this was an arbitrary element and each arbitrary element of this h is generated by a to the power m and therefore h is cyclic. So therefore h क्या है, वो cyclic है और उसका generator a to the power m है। यानी कि अगर आपके पास कोई cyclic group है, उसका अगर आप कोई भी subgroup लोगे तो उसमें जो सबसे छोटा वाला पावर होगा ए का, वो जो एलिमेंट होगा वो उसका जनरेटर होगा, ठीक है। अच्छा, तो ये चीज तो हमने प्रूव कर ली कि जो ग्रुप जी अगर cyclic है तो इसका मतलब ये है कि उसका जो subgroup है एच, मान के चलिए कि उसका subgroup है तो एच इज cyclic. अब सवाल ये है कि क्या इसका कॉन्वर्स ट्रू है, तो इसका कॉन्वर्स ट्रू नहीं है। यानी कि अगर आपको ऐसा कोई, अ, subgroup मिल जाता है किसी ग्रुप का जो कि cyclic है, तो ज़रूरी नहीं है कि जो ग्रुप होगा वो भी cyclic होगा। इसका सबसे फेमस एग्जाम्पल है हमारा सिमेट्रिक ग्रुप का, ठीक है। हमने ये चीज़ बहुत अच्छे से पहले ही पढ़ी है कि जो एस थ्री के अंदर एलिमेंट होते हैं वो कौन से होते हैं, आइडेंटिटी वन टू, अ, वन थ्री two three, one two three और वन थ्री टू, ठीक है। और ये जो ग्रुप है ये cyclic नहीं है, लेकिन इसके आप जितने भी Subgroup निकालोगे, ये चीज़ भी हमने निकाली है। मान लीजिए एक है, ये इसका Subgroup है आई और वन टू, ठीक है। ये जो है ये cyclic है क्योंकि आप इसको जो है वन टू से जनरेट कर सकते हो, ठीक है। सो वन टू का जो इनवर्स है वो खुद ही है, सेल्फ इनवर्स है, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करोगे यानी कि वन टू का जो ऑर्डर है वो दो है और इस ग्रुप का ऑर्डर भी दो है, तो ये cyclic है। उसी तरह से आई और one three, I two three, I one two three, one three two, ये भी क्या है, ये cyclic है, लेकिन आ, इसका जो मेन ग्रुप है वो cyclic नहीं है, ठीक है। अब आप मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में कोई दूसरा एग्जाम्पल कि जिसका Subgroup cyclic है लेकिन ग्रुप cyclic नहीं है। अब लगे हाथ एक छोटी सी प्रॉपर्टी है वो भी कंप्लीट कर लेते हैं कि हर cyclic group जो है वो abelian होता है, ठीक है। बड़ी अच्छी बात है। देखो कि अगर जी cyclic है, ठीक है, और abelian है मतलब मैंने क्या दिखाना है कि A dot B is equal to B dot A, ठीक है। लेकिन इसकी खास बात यह है कि इसके अंदर जो एलिमेंट होते हैं वो ऐसे पावर के रूप में होते हैं, ठीक है। तो मैंने दो एलिमेंट ले लिए, A to the power S, A to the power R belonging to G, ठीक है। तो A to the power R into A to the power S, ये इनटू का मतलब मल्टीप्लीकेशन नहीं है, उसके अंदर जो भी बाइनरी ऑपरेशन है वो है, ठीक है। ये इसकी प्रॉपर्टी है कि this can be written as A to the power R plus S, ठीक है। इन दोनों का सेम मतलब होता है, जैसे मल्टीप्लीकेशन में होता है वैसे एडिशन में भी होता है। देखो इसका क्या मतलब है कि आपने A to the power R को A to the power S के साथ ऑपरेट किया है, ठीक है। और जो A to the power R है इसका मतलब ये है कि आपने ए को आर बार ऑपरेट किया है, यानी क्या A dot A dot A dot, ये कितनी बार, आर बार, ठीक है। तो इसका ये मतलब होता है कि आपने ए को आर बार ऑपरेट किया है और ए को एस बार ऑपरेट किया है। इसका भी वही मतलब होता है कि आपने ए को जो है आर बार और एस बार ऑपरेट किया है, ठीक है। तो ये हम लिखते तो बहुत ट्रिवियली हैं जैसे मल्टीप्लिकेशन का होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ पे जो ये ऑपरेशन है ये बाइनरी ऑपरेशन है। जैसे कि मान लीजिए ये मैट्रिक्स है, ये भी मैट्रिक्स है, ठीक है। इनके बीच में मैट्रिक्स का हो सकता है मल्टीप्लिकेशन हो, एडिशन हो, तो चीज़ें बदल जाती हैं, ठीक है। लेकिन हम लिखने में बड़े ट्रिवियली लिखते हैं जैसे मल्टीप्लिकेशन के केस में, जैसे नंबर्स के साथ करते हैं। लेकिन ये चीज़ आपने अपने दिमाग में रखनी है कि हाँ भले ही हम ये नंबर जैसा कर रहे हैं बट यहाँ पे एलिमेंट कुछ भी हो सकते हैं, पॉलिनोमियल, मैट्रिक्स, एनीथिंग, ठीक है। Okay, so A to the power R plus S, इसको आप लिख सकते हो A to the power s plus r, ठीक है ना, क्योंकि आर और एस तो वो तो है तो इंटीजर ही, ये तो नंबर ही है, ठीक है, which is equal to a to the power s a to the power r, बस ये तो शो करना था हमने। This is equal to a dot b is equal to b dot a. इसीलिए हर cyclic group जो है वो abelian होता है। अगेन रिवर्स, क्या इसका कॉन्वर्स ट्रू है, यानी कि क्या abelian group cyclic होते हैं? Obviously the answer is no, ठीक है। इसका बहुत फेमस एग्जाम्पल एक मैं दूंगी एक आप देंगे, सेट ऑफ रैशनल नंबर, ये जो है ये abelian है, ऑब्वियसली मैं मल्टीप्लिकेशन के तहत बात कर रही हूँ, ठीक है, लेकिन ये cyclic नहीं है, ठीक है। मान लीजिए कि ये cyclic है, so let Q is cyclic, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि इसके पास इसका जनरेटर होगा और जो जनरेटर होगा वो भी रैशनल नंबर के रूप में होगा। So let m by n be its generator. Obviously आपने ये चीज लेके चलनी है कि एन जो है वो नॉन जीरो है, ठीक है। M बाई एन जो है इसका जनरेटर है। अब मैं एक एलिमेंट लेती हूँ one upon three n, obviously इसको नंबर भी बोलूंगी तो कोई गलत बात नहीं है। So one upon three n belongs to Q, ठीक है। अब क्योंकि वन अपॉन थ्री एन जो है वो रैशनल का है और हम मान के चले हैं कि जो एम बाई एन है वो आ, इसका जनरेटर है, तो ये one upon three n, one upon three n ये इसी का कुछ मल्टीपल आएगा, मान लीजिए के टाइम्स ये आ रहा है, ठीक है। अगर one upon three n is equal to k times ये और एन तो नॉन जीरो है, इसको हम कैंसिल कर सकते हैं। सो वन अपॉन थ्री किसके बराबर आ गया, के इंटू एम के बराबर आ गया। के यहाँ पे कोई इंटीजर है, ठीक है, बता दूं। सो के भी इंटीजर है, एम भी इंटीजर है, और दो इंटीजर का मल्टीप्लीकेशन एक फ्रैक्शनल आ रहा है, जो कि ऐसा हो नहीं सकता, दिस इज कॉन्ट्रडिक्शन, ठीक है। इसीलिए हम जो कंसिडर करके चले वो गलत है, इसीलिए हमारा जो क्यू है वो abelian तो है लेकिन cyclic नहीं है, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर टू आपने देना है, ठीक है।